इस वीडियो में चर्चा की जाएगी कि बच्चेदानी का मुंह खुलने के क्या-क्या लक्षण होते हैं, या इस भाषा में कही जाए तो हम घर बैठे कैसे जान सकते हैं कि हमारे बच्चेदानी का मुंह जो है वो पूरी तरीके से खुलना स्टार्ट हो चुका है। और जैसे ही बच्चेदानी का मुंह खुलना स्टार्ट होता है तो आपके labour pain का प्रोसेस भी कहीं ना कहीं किसी तरीके से कह सकते हैं कि स्टार्ट होना हो गया है। अब है कि ये वीडियो मैंने उन सब्सक्राइबर के लिए भी बनाया है जिनमें अभी लक्षण नहीं अपीयर हो रहे हैं बच्चेदानी खुलने के, लेकिन वो चाहती हैं, उनका समय नज़दीक आ रहा है, उनकी प्रेगनेंसी का 9 मंथ स्टार्ट हो गया और वो चाहती हैं कि उनका जल्द से जल्द labour pain आ जाए, तो उसके लिए उन्हें क्या खाना पीना है जिससे बच्चेदानी का मुंह उनका भी खुल जाए। तो चलिए, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये दोनों जिनका ओपन हो चुका है ये वीडियो उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है पता करने के लिए, और जिनका ओपन नहीं हुआ है उनको क्या खाना है इस बारे में भी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है prime mom चैनल में। पहली बार अगर आए इस चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपकी बच्चेदानी का मुंह खुल जाता है तो इस केस में जो आपका जो डिस्चार्ज होता है ना, वाइट डिस्चार्ज, जैसे कि आप इस तस्वीर के थ्रू समझ सकते हैं, ऐसा डिस्चार्ज आपको प्रेगनेंसी में हमेशा आता है। लेकिन बच्चेदानी का मुंह खुलना स्टार्ट होता है, वो कैसे खुलता है? वो अपने आप खुलता है, 1 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, ऐसे करके धीरे धीरे खुलता है। तो अगर खुलना स्टार्ट होता है तो डिस्चार्ज आपका ज़्यादा आने लगता है, क्वांटिटी ज़्यादा आने लगती है। आपके पैंटी वगैरह में आपको आसानी से दिख जाएगा कि डिस्चार्ज ज़्यादा आ रहा है। अब है कि साथ ही साथ अगर बात किया जाए तो ये कब होने लगता है, कब आपको डिस्चार्ज ज़्यादा आने लगता है, बच्चेदानी का मुंह जो है वो कब खुलता है? वो तभी खुलता है जब बच्चे का सर नीचे चला जाए, यानी कि बेबी जब भी है डाउन प्रोसेस में हो जाता है, बच्चे का सर नीचे जा चुका होता है, तो वो पेल्विक रीजन पे, यानी कि बच्चा पेल्विक रीजन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर करता है, जिस कारण से उस दबाव के कारण ही आपका बच्चेदानी का मुंह जो है वो धीरे-धीरे खुलने लगता है। आप लोग को ऑलरेडी ये चीज़ें पता होगी कि कुछ ऐसी महिलाएं हैं जिनके जिनके बेबी ने हेड डाउन नहीं किया, उनका बेबी कहने का मतलब है कि किसी और ब्रिज पोजीशन में था, हेड डाउन वो किया ही नहीं। इस केस में कई महिलाओं को labour pain तक नहीं आता है, क्योंकि labour pain आना, बच्चेदानी का मुंह खुलना, ये तभी होता है जब बच्चे हेड डाउन प्रोसेस में जाते हैं। तो आप सबसे पहले पता लगाइए कि आपका बच्चा हेड डाउन प्रोसेस में है या नहीं है। अब सेकंड पॉइंट पे हम चर्चा करेंगे कि क्या-क्या खाना पीना है सर्विक्स ओपन करने के लिए। आप कोशिश कीजिए, इसकी जो तैयारी होती है ना सर्विक्स ओपन करने की, normal delivery की, ये स्टार्टिंग से ही होती है। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं सीक्रेट तरीका बता रही हूँ, जिन्होंने अब तक तैयारी नहीं की है, उनकी प्रेगनेंसी का 7 मंथ, 8 मंथ या 9 मंथ चल रहा है, उनके लिए मैं ये बताना चाहूँगी कि आप थोड़ा सा गर्म तासीर की चीज़ों को लेना स्टार्ट कीजिए।
खजूर अपने डाइट के अंदर शामिल कीजिए। डेली सुबह सुबह दो खजूर खाइए। इस तस्वीर के थ्रू आप समझ सकते हैं, इसे खजूर बोलते हैं, इसे डेट्स भी बोलते हैं। तो आप दो डेली आपको खाना पक्का कर लीजिए बस, और कुछ खाए या नहीं ये ज़रूर खाइए। और साथ ही साथ आप थोड़ा सा स्पाइसी फूड की तरफ जाइए, थोड़ा सा गर्म तासीर के चीज़ों की तरफ जाइए। आप घी लेना स्टार्ट कीजिए अपने डाइट में। डेली एक चम्मच घी लीजिए। घी लेने का क्या तरीका है, आप दिन में या रात तक में जब मर्जी तब एक चम्मच लीजिए, दूध के साथ लीजिए, चपाती या दाल या फिर सब्जी में डाल के आपको जिसमें अच्छा लगता है, या फिर ऐसे ही एक चम्मच खा लीजिए, या फिर गुनगुने पानी के अंदर लीजिए। गुनगुने पानी के अंदर डॉक्टर्स बताते हैं कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। गाइज I think इस वीडियो के अंदर मैंने आपके इस डाउट को भी क्लियर कर दिया और साथ ही साथ मैंने कुछ ऐसे लक्षण बताए जिससे आप आसानी से जान सकती हैं घर बैठे कि आपका सर्विक्स ओपन हुआ या नहीं हुआ। देखिए, अगर आपका सर्विक्स ओपन होने लगा तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर ओपन नहीं हुआ तो भी मत घबराइए, क्योंकि मैंने तरीका और नुस्खा जो कारगर है सभी महिलाओं पे वो मैंने बता दिया है। I think guys इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। आप भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे आप नीचे कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।